हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका कैरियर विल स्टडी में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्लास सेवन की सब्जेक्ट है हमारे पास साइंस और उसका चैप्टर है टेन। चैप्टर का नाम है जीवों में उत्सर्जन। तो देखो, इस वीडियो में मैं आपको इस चैप्टर की सबसे पहले अभ्यास प्रश्न कराऊंगी। अभ्यास प्रश्न में हमारे पास प्रश्न नंबर वन है, निम्नलिखित प्रश्नों में सही विकल्प छांटकर अभ्यास पुस्तिका में लिखिए। तो देखो, प्रश्न नंबर का है, मनुष्य में प्रमुख उत्सर्जी अंग है। उत्तर होगा वृक्क। उसके बाद है खा प्रश्न, पक्षियों में उत्सर्जी पदार्थ होता है। उत्तर होगा यूरिक अम्ल। उसके बाद है गा प्रश्न, मनुष्य में मूत्र का निर्माण होता है। उत्तर होगा वृक्क में। उसके बाद अगला प्रश्न है, शाकीय पौधों में बिंदु स्राव होता है। उत्तर होगा पत्ती द्वारा। अगला प्रश्न है, कीटों में उत्सर्जी अंग होता है। उत्तर होगा मेलपिगी नलिकाएं। प्रश्न नंबर दो है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो देखो, का पॉइंट है, अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने की क्रिया को उत्सर्जन कहते हैं। खा पॉइंट है, यूरिया का निर्माण वृक्क में होता है। गा पॉइंट है, मछलियों में अमोनिया उत्सर्जी पदार्थ होता है। उसके बाद घा पॉइंट है, केंचुआ का उत्सर्जी अंग उत्सर्गिकाएं होता है। अगला पॉइंट है, घोंघा में उत्सर्जी पदार्थ अमीनो अम्ल होता है। प्रश्न नंबर तीन है, निम्नलिखित सही कथनों के सामने सही तथा गलत कथन के सामने गलत का निशान लगाइए। तो देखो, का पॉइंट है, मनुष्य में प्रमुख उत्सर्जी पदार्थ अमीनो अम्ल होता है, ये क्या है, गलत। खा है, मूत्र का निर्माण यकृत में होता है, ये क्या है, सही। गा है, रक्त में यूरिया की मात्रा अधिक होने पर यूरीमिया नामक रोग होता है, ये क्या है, सही। अगला है, हींग पौधे से प्राप्त एक उत्सर्जी पदार्थ है, ये भी सही है। अगला है, वृक्क के खराब हो जाने पर अपोटन की आवश्यकता होती है, ये सही है। प्रश्न नंबर चार है, स्तंभ का के शब्दों को स्तंभ खा के शब्दों से सही मिलान कीजिए। तो देखो, स्तंभ का है नेस्ट्रेसियम, इसको मिलाएंगे हम बिंदु स्राव से। उसके बाद है कीट, कीट को मिलाएंगे मेलपिगी नलिका। उसके बाद है केंचुआ, इसको मिलाएंगे उत्सर्गिका। अगला है सरीसृप, इसको मिलाएंगे यूरिक अम्ल। उसके बाद है सिनकोना, इसको मिलाएंगे कुनैन से। प्रश्न नंबर पाँच है, उत्सर्जन किसे कहते हैं? मनुष्य में पाए जाने वाले विभिन्न उत्सर्जी अंगों के नाम लिखिए। तो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे, अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने की क्रिया को उत्सर्जन कहते हैं। मनुष्य में पाए जाने वाले विभिन्न उत्सर्जी अंग हैं एक जोड़ी वृक्क यानी किडनी, मूत्रवाहिनियाँ, मूत्राशय और मूत्रमार्ग। इसके अलावा त्वचा, फेफड़े, यकृत तथा बड़ी आंत आदि भी उत्सर्जन का कार्य करने में सहायक होते हैं। प्रश्न नंबर छः है, मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र का वर्णन कीजिए।
उत्तर डालेंगे और लिखेंगे, मानव शरीर में एक जोड़ी वृक्क होते हैं। वृक्क का आकार सेम के बीज के समान होता है। इसका बाहरी भाग उभरा हुआ तथा भीतरी भाग धंसा हुआ होता है। वृक्क कमर के ऊपर रीढ़ की हड्डी के दोनों तरफ स्थित होते हैं। वृक्क की रक्त की प्रमुख छन्नी है। वृक्क में रक्त धमनियों द्वारा आता है तथा छनने के बाद शिराओं द्वारा बाहर निकलता है। दरअसल जब रक्त वृक्क में आता है तो इसमें उपयोगी एवं अपशिष्ट दोनों ही प्रकार के पदार्थ होते हैं। छनने के बाद जहां एक और उपयोगी पदार्थ जैसे ग्लूकोज, लवण, विटामिन, अमीनो अम्ल आदि पुनः अवशोषित कर लिए जाते हैं, वहीं दूसरी ओर जल में घुली हुई यूरिया शरीर से बाहर निकाल दी जाती है। वृक्कों में छनने के बाद मूत्रवाहिनियों से होता हुआ मूत्राशय में एकत्रित होता रहता है। वृक्क, मूत्रवाहिनियाँ, मूत्राशय और मूत्रमार्ग सम्मिलित रूप से उत्सर्जन तंत्र कहलाते हैं। उसके बाद प्रश्न नंबर सात है, पौधों में उत्सर्जन का वर्णन कीजिए। तो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे, पौधों में जंतुओं की तरह विशेष कोई विशेष उत्सर्जन अंग नहीं होता। पौधे अपनी पत्तियों, छालों, बीजों, फलों आदि के माध्यम से अपशिष्ट पदार्थों का निष्कासन करते हैं। कुछ पौधों की कोशिकाओं में विशेष वर्ण्य पदार्थ बनते हैं जो पौधों की पत्तियों एवं छाल में एकत्रित होते रहते हैं। आम, नीम, बबूल तथा हींग के पौधे से गोंद या रेजिन्स का निकलना उत्सर्जन ही है। कुछ पौधों जैसे कत्था की छाल से टेमिन निकलता है, चीड़ के तने से तारपीन का तेल निकलता है। इस प्रकार दूध, लेटेक्स, रेजिन्स या गोंद, टेमिन, हींग आदि पौधों में निकलने वाले उत्सर्जी पदार्थ हैं। शाकीय पौधों में श्वसन क्रिया में बनी कार्बन डाइऑक्साइड पत्तियों में पाई जाने वाली रंध्रों द्वारा निकलती रहती है। उसके बाद प्रश्न नंबर आठ है, बिंदु स्राव किसे कहते हैं? तो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे, टमाटर, अरबी, नेट्रेसियम तथा मकोय आदि के पौधों में आवश्यक जल एवं लवण रात्रि में पत्तियों की शिराओं पर बूंद के रूप में निकलते रहते हैं। इस प्रकार के उत्सर्जन को बिंदु स्राव कहते हैं। तो इसी के साथ आपका ये चैप्टर समाप्त हो चुका है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू चैप्टर के साथ। धन्यवाद।